नमस्कार दोस्तों, आप सबका AstroEdify पर हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे जैमिनी चर कारक ग्रहों के बारे में। आत्मा कारक, दर कारक, आमत्य कारक, ये आपने नाम सुने होंगे। ये होते क्या हैं, इनको कैसे देखा जाता है और ये क्या-क्या दिखाते हैं। हर कारक ग्रह अलग-अलग चीज़ों को दिखाता है हमारे जीवन की, और ये जो सात चर कारक होते हैं ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो जैसे हम अमूमन jyotish में नौ ग्रह, राशि, भाव इनको देखते हैं, उसी प्रकार चर कारक ग्रह जो होते हैं वो कोई ना कोई ग्रह ही बनेगा। उसको कैलकुलेट कैसे करते हैं वो देखेंगे, हर कारक ग्रह क्या-क्या दिखाता है और इसकी भूमिका क्या है जीवन में उसको समझेंगे। ये बहुत महत्वपूर्ण है, ये जैमिनी jyotish का एक हिस्सा है और इससे भी हमको बिल्कुल सटीक परिणाम मिलते हैं। जैसे कि हम नॉर्मल कुंडली देखते हैं पराशर सिस्टम से, ऐसे ही जैमिनी jyotish में भी सेम परिणाम आते हैं और ये कई संदर्भों में पराशर ज्योतिषी से काफ़ी सरल भी है। तो आज हम बात करेंगे इन्हीं ग्रहों के ऊपर। आइए अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप मुझसे कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो ऊपर दिए हुए website पर जा सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिखाया जा रहा है। तो हम बात करेंगे जैमिनी चर कारक ग्रहों के बारे में। जैमिनी jyotish जो है वो jyotish का एक हिस्सा है, ब्रांच है। जैसे पराशरी jyotish है, ऐसे ही जैमिनी महर्षि थे, उन्होंने इस jyotish की संरचना की थी। तो अब इसमें हम बात करेंगे जो है कारक ग्रहों की। देखिए सात चर कारक <coughs> ग्रह जो होते हैं वो जैमिनी jyotish में माने गए हैं। आ, कुछ लोग जो है आठ भी लेते हैं, राहु को जोड़ देते हैं, पर वो यहाँ पे हम नहीं ले रहे हैं। जो क्लासिकल टेक्स्ट है उसके मुताबिक ही आपको बताएंगे। तो इसमें सबसे पहले जो बात होती है वो है सात चर कारक ग्रहों की। तो इसमें हर ग्रह, जैसे नौ ग्रह होते हैं, राहु को केतु को आप हटा दीजिए, बाकी जो सात ग्रह बचे इनमें से कोई ना कोई आपका अलग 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 चर कारक बनेगा। तो अब चर कारक में अलग अलग श्रेणियां हैं। सबसे पहले आत्मा कारक ग्रह है। तो आत्मा कारक जो होता है वो सबसे अधिक डिग्री वाला ग्रह होता है, जिसकी सबसे ज़्यादा डिग्री होगी कुंडली में उसे आत्मा कारक कहेंगे। और उसके बाद जो दूसरे नंबर पे जिसकी सबसे कम डिग्री होगी, सेकंड नंबर पे सेकंड हाईएस्ट डिग्री, उसे आमत्य कारक ग्रह कहते हैं। फिर ऐसे ही थर्ड पे जिसकी सबसे तीसरे पायदान पे सबसे ज़्यादा डिग्री है उसे भ्रातृकारक बोलते हैं, भ्रातृकारक। और चौथे नंबर पे जो होगा उसे मातृकारक। पांचवें नंबर पे सबसे अधिक डिग्री वाला ग्रह पुत्रकारक बनता है। और छठे स्थान पे जो होता है उसे ज्ञातिकारक बोलते हैं। और जो अंतिम बिल्कुल सबसे कम डिग्री वाला ग्रह, लीस्ट जिसकी डिग्री है, राहु केतु को नहीं जोड़ेंगे हम, बाकी सातों ग्रहों में आप देख रहे हैं, तो उसको दर कारक बोलते हैं। तो यहाँ पे ये सात चर कारक जैमिनी jyotish में बताए गए। अब इसमें जो है देखिए, मैंने जैमिनी jyotish के ऊपर बेसिक्स वीडियोस पहले भी बनाए हैं, यदि आप उससे परिचित नहीं है आप उसको देख सकते हैं, ऊपर चैनल की प्लेलिस्ट में उसको दिखाया जा रहा है। आ, उन वीडियोस को भी आप देखेंगे तो बहुत आसानी से जैमिनी jyotish में क्या-क्या रूल्स हैं, प्रिंसिपल्स हैं, उनको समझ पाएंगे। पर यहाँ पे अब बात होगी कि ये जो सात चर कारक हैं ये दिखाते क्या क्या हैं। तो जैसे हमने आपको बात कही कि कैसे कैलकुलेट करते हैं, बड़ा सर, सरलतम तरीका है। कोई भी ग्रह आपका आत्माकारक बन सकता है। राहु केतु को हम नहीं लेंगे, राहु राहु केतु को छोड़कर बा, <coughs> बाकी सात ग्रहों में जिसकी सबसे ज़्यादा डिग्री है वो आत्माकारक बनेगा। अब देखिए जो है इसमें आत्माकारक को बड़ी महत्ता दी गई है, क्योंकि आत्माकारक कई चीज़ों को हमारे जीवन में दिखाता है। सबसे पहले इसके नाम से यदि देखा जाए तो आत्माकारक ये दिखाता है आत्मा की स्थिति को। तो आत्मा आत्मा की कौन सी स्थिति जिसमें हम सेल्फ अवेयरनेस की बात कर रहे हैं, एब्सोल्यूट कॉन्शियसनेस की बात नहीं कर रहे हैं। तो वो तो सेम होती है, उसको कोई ग्रह डिफाइन नहीं कर सकता। तो यहाँ पे ये बात हो रही है कि जो अलग अलग अवेयरनेस लेवल्स होते हैं मनुष्यों में, वो आत्माकारक दिखाता है। जैसे कोई व्यक्ति बड़ा आध्यात्मिक है, बचपन से उसका जो है दार्शनिक आध्यात्मिक झुकाव बनता है और उसके भीतर एक वैराग्य विरक्ति की भावना उत्पन्न होती है। तो ऐसा क्यों है? मनुष्य शरीर सबको प्रदान किया गया है, तो जितने इतने अरबों संख्या है, अरबों खरबों संख्या है पूरे विश्व में, तो ऐसा क्यों है कि कोई व्यक्ति बड़ा ही जो है विरक्ति, मुमुक्षु, ज्ञानी, धर्मात्मा, महात्मा ऐसा बनने लग जाता है और कोई व्यक्ति सिर्फ माया की अंधी दौड़ में ही भागते भागते अपना जीवन समाप्त कर देते हैं। उनके लिए जीवन में धन संपत्ति यश वैभव से परे कुछ कभी सोच ही नहीं पाते, इसी को मूलभूत आधार तत्व मान करके पूरा जीवन विनष्ट करते हैं। ऐसा क्यों है कि एक व्यक्ति में मनुष्य शरीर दोनों का है, तो एक व्यक्ति मनुष्य शरीर दोनों को प्रदान किया गया और एक व्यक्ति बड़ा महात्मा स्तर पर पहुंच जाता है, स्वामी विवेकानंद बन जाते हैं, गौतम बुद्ध बन जाते हैं, रामकृष्ण परमहंस बन जाते हैं, चैतन्य महाप्रभु बन जाते हैं, रमण महर्षि बन जाते हैं। ऐसा क्यों है? ऐसा क्या खास है उन लोगों में? और वही अमूमन आम जनसंख्या उसमें ऐसे कई लोग आ जाते हैं जो सिर्फ एक सांसारिक जीवन बिताते बिताते ही पूरा जीवन विनष्ट कर देते हैं। तो इसमें जो है आत्मा कार्य की बहुत बड़ी भूमिका है। इसके ऊपर मैंने विस्तार से वीडियो बनाया, आप उस वीडियो को ऊपर देख सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया है कि आत्मा कारक से कैसे जो है लेवल अवेयरनेस और जो हमने कहा सेल्फ <coughs> अवेयरनेस कि आत्म जागरूकता का स्तर कितना है, व्यक्ति अपने आप के भीतर कितनी कॉन्शियसनेस को लेकर के चल रहा है, वो कैसे उसे देखा जाता है, उस वीडियो को आप देखेंगे तो गहराई से समझेंगे। पर आत्मा कारक क्या संबोधित करता है, सर्वप्रथम जो हमने आपको कहा ये मेन चीज़ है जो आत्मा कारक दिखाता है, इसीलिए इसे आत्मा कारक कहा गया है। तो यहाँ पे जो हमारे भीतर चेतना है जो हमें चला रही है, और सबसे बड़ी बात वो चेतना कितने स्तर तक फंक्शन कर रही है, कि कितना उसका स्तर जो है छोटा है, मध्यम है या बहुत श्रेष्ठ है, तो वो जो स्थिति है अलग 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 अलग, वो आत्माकारक की स्थिति दिखाती है। उसे कैसे देखते हो वीडियो आप देखिए, ज़्यादा समझेंगे। दूसरा आत्माकारक जो दिखाता है वो होता है हमारा स्वास्थ्य, हमारी हेल्थ, हमारी आयु। तो स्वास्थ्य है, आयु है। जैसे क्लासिकल jyotish में पराशरी सिस्टम में लग्न होता है, वारेश होता है, जिस दिन आपका जन्म होता है। तो अगर हम पराशर सिस्टम को फॉलो करते हैं तो उसमें हमारे पास हेल्थ और लाइफ को चलाने वाले ग्रह कौन है? सूर्य है, वारेश यानी जिस दिन आपका जन्म हुआ उसका स्वामी ग्रह है, और लग्नेश है। ऐसे ही जैमिनी ज्योतिष में स्वास्थ्य और आयु को चलाने वाला, दिखाने वाला ग्रह कौन है? आत्मा कारक है। तो भाई चेतना होगी तब तक आप जीवित हैं। अगर इस मोमेंट पे एक क्षण के लिए भी आपके शरीर से अभी कॉन्शियसनेस निकाल दे, शरीर खत्म है, मृत्यु हो जाएगी। तो इसमें यह बात रहती है कि जो आत्मा कारक है वो कितना जो है अच्छी स्थिति में है, वो ये भी दिखाता है कि व्यक्ति का स्वास्थ्य और आयु कैसे होंगे। इसके अलावा आत्मा कारक दिखाता है व्यक्ति के स्वभाव और मानसिकता को, क्योंकि यही जो हमने कहा व्यक्तित्व है, स्वभाव है, मानसिकता है, आपका मेंटल लेवल क्या है, आपकी सोच क्या है, विचारधारा क्या है, कैसी बुद्धि के व्यक्ति हैं, किस तर, कितना स्तर है आपका, वो आत्मा कारक दिखाता है। तो यहाँ पे उसे देखते कैसे हैं, तो उसके ऊपर वीडियो बनाया, बट बाकी, बाकी आत्मा कारक इन महत्वपूर्ण बिंदुओं को दिखाता है, इसलिए सर्वश्रेष्ठ महत्ता इसको दी गई है। तो प्रथम स्तर पे, और जैसा मैंने कहा कोई भी ग्रह आत्मा कारक बन सकता है, सातों में राहु केतु कभी नहीं बनते, तो इसमें सात ग्रह हैं राहु केतु को छोड़कर, उनमें से जिसकी डिग्री सबसे ज्यादा है वो आत्माकारक की तरह भूमिका निभाएगा। और जितना वो बली होगा लग्न में, नवांश में, उतना उसके पास शक्ति होगी, और जितने <coughs> शुभ योग बनाएगा उतने अच्छे परिणाम देखने मिलेंगे, उतना स्वास्थ्य, मानसिकता, स्वभाव, विचार, बुद्धि और धर्म का पक्ष की जो हमने कहा सद्बुद्धि है, धर्माचरण है, और एक सेल्फ अवेयरनेस है कि भाई जीवन में सिर्फ माया ही अखंड सत्य नहीं है, सांसारिक जीवन ही अंतिम उद्देश्य नहीं है, इसका जो एक भान होता है वो अच्छा आत्माकारक नहीं होगा, कभी नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे ये पहला प्रथम पक्ष हुआ जो आत्माकारक को देखते हैं। अगला नंबर आता है आमत्य कारक। आमत्य कारक कौन सा ग्रह है? ये दूसरे नंबर पे जिसकी सबसे ज़्यादा डिग्री है उसे कहते हैं। तो आमत्य कारक चलाता है करियर और धन संपत्ति को कि भाई आपका करियर कैसा होगा, आपका प्रोफेशन कैसा होगा, आप उस करियर और प्रोफेशन में कितना अच्छा आगे बढ़ पाएंगे, कैसे जो है कौन सी लाइन ठीक रहेंगी, हाँ ये सारी चीज़ें। और धन संपत्ति कि भाई पैसा, रुपया, ज़मीन जायदाद, ये सब, मेनली ज़मीन जायदाद नहीं, मेनली पैसा, इनकम सोर्स। तो करियर और फाइनेंसेस और इनकम को जो है आमत्य कारक दिखाता है। और इसको देखते हैं जन्म कुंडली में, दशमांश कुंडली में, नवांश कुंडली में और कारकांश लग्न से। तो कारकांश लग्न क्या होता है कि भाई जिसमें आपका आत्मा कारक जिस राशि में बैठा है नवांश कुंडली में, मान लीजिए आपका आत्मा कारक जो है मिथुन राशि में है, तो मिथुन राशि नवांश कुंडली में मिथुन राशि में है, तो मिथुन को जन्म कुंडली में लग्न बना दो, ये कारकांश लग्न बनेगा। इस कुंडली से आकलित किया जाता है काम धंधा करियर कैसा रहेगा। इसके ऊपर आगे कभी विस्तार से चर्चा करेंगे। अभी आपको हमने खाली एक जो है संक्षिप्त में बता दिया है। पर आमत्य कारक बहुत महत्वपूर्ण है काम धंधे, करियर, पैसा रुपया के लिए। अगर कमज़ोर होगा, बेकार होगा, अच्छी स्थिति में नहीं होगा, बलहीन होगा, दोष वगैरह बना देगा तो काम धंधे करियर कभी सेटल नहीं होते, हो भी जाए तो उनमें तरक्की नहीं होती और उनमें जो है एक धन संपत्ति जो हमारे पास आनी चाहिए वो उसका एक फ्लो प्रॉपर नहीं होता। तो ये इश्यूज, इनस्टेबिलिटी, प्रॉब्लम्स ये सब देता है। और जितना बली होगा उतने अच्छे रिजल्ट आएंगे, क्योंकि इसमें योग जो है जैमिनी ज्योतिष में, उसके ऊपर मैंने आपको जो प्लेलिस्ट देखने बोली उसमें हमने ऑलरेडी ये जो है बताया है डिस्क्रिप्शन कि कैसे जो है राजयोग जैमिनी ज्योतिष में बनते हैं, कैसे जो है शुभ योगों को देखना चाहिए, सारी बातें हैं उसमें। अब तीसरे नंबर पे आता है भ्रातृकारक। तो भ्रातृकारक जो होता है तीसरे नंबर का, जिसकी सबसे ज़्यादा डिग्री होगी उसे कहते हैं। तो अब ये कोई भी ग्रह हो सकता है, पर ये दिखाता क्या है? ये दिखाता है भाई बहन, मित्र, पिता, हाँ, और भाषा, वाणी, स्पीच कम्युनिकेशन कितना अच्छा है, कितनी क्षमता है व्यक्ति के भीतर, साहस कि आप कितना जो है इच्छा शक्ति रखते हैं, दृढ़ प्रतिज्ञता रखते हैं, कितना जो है व्यक्ति के भीतर एक जज्बा है, परिश्रम की भावना है, यह है। तो यहाँ पे जैसे पराशरी ज्योतिष में तीसरा भाव और नवे भाव, ये दो भाव हैं, इनके जो गुण हैं वो भ्रातृकारक इकट्ठे मिलके दिखाता है। तो तीसरा भाव वाणी का है, भाषा का है, संवाद का है, लेखन का है और पराक्रम का है, पुरुषार्थ का है, मेहनत मशक्क़त का है, और ऐसे ही भाई बहनों का है, मित्र का है। नवा भाव क्या है? नवा भाव ज्ञान का है, पिता का है, गुरुओं का है। हाँ, तो इसमें गुरु तो हम नहीं देखते, गुरु दूसरे ग्रह से देखते हैं, बट इसमें जो पक्ष आया भाई बहन, मित्र, वाणी, संवाद, भाषा, लेखन शैली, साहस, दृढ़ प्रतिज्ञता, इच्छा शक्ति, ये सब जो है भ्रातृकारक दिखाता है। अगला आता है मातृकारक। <coughs> मातृकारक जो है चौथे नंबर का, जिसकी सबसे ज़्यादा डिग्री होगी उसे कहते हैं। तो अब इसमें आ, ये क्या दिखाता है? तो जो पराशरी ज्योतिष में चौथे भाव के मूल गुण हैं उन्हें दिखाता है। तो सबसे पहले मातृकारक होता है कारक माँ का। तो माँ, माँ से संबंध, माँ का स्वास्थ्य, आयु, माँ का जो है एक आपके जीवन में योगदान है, वह चीज़ें। तो वो उसके बाद बचपन, जो आपका बचपन बीता है, कैसा बचपन में संस्कार मिले हैं, कितना अच्छे परिवार में जन्मे हो, तो ये सब। तो घर परिवार का वातावरण, बचपना, माता, माता से रिश्ते, माता का स्वास्थ्य और आयु, और जो सुख शांति का पक्ष है कि जीवन में आप कोई ज़रूरी नहीं कि बहुत पैसे वाले हो तभी सुख शांति होगी। व्यक्ति अपने जीवन में सुख शांति को प्राप्त है, भले ही उसके पास जितनी भी चीज़ें उसमें वो संतुष्ट है, संतुष्टि से सुख और शांति आते हैं। तो वो जो पक्ष है वो मातृकारक दिखाता है। तो मातृकारक जो है वो सुख शांति का पक्ष भी होगा। और फिर इसके बाद भूमि है, लैंड प्रॉपर्टीज़ जो होते हैं वो भी इससे देखे जाते हैं, वाहन इससे देखे जाते हैं, अचल संपत्ति जितनी होती है वो भी इससे देखी जाती है। तो मातृकारक की भी भूमिका बहुत ज़्यादा हो गई। और मातृकारक जो है वो इमोशनल एस्पेक्ट जो होते हैं ना, कि व्यक्ति का जो एक इमोशनल प्लेटफॉर्म है कि कैसा उसका इमोशनल स्टेबिलिटी, हेल्थ वगैरह है, वो भी इससे देख सकते हैं। तो यहाँ पे मातृकारक की बहुत बड़ी भूमिका है। और अगर वैसे देखें पराशरी ज्योतिष में तो चंद्रमा इसका कारक बनता है, जितनी भी बातें कहीं। इसके बाद अगला आता है पुत्र कारक। तो पुत्र कारक जो है सिर्फ नाम से आपको धोखा नहीं खाना है कि ये पुत्र का कारक है, नहीं, ये कारक होता है कई चीज़ों का। तो पराशरी ज्योतिष में जो पांचवें ग्यारहवें भाव की चीज़ें हैं वो इससे देखते हैं। तो पुत्र कारक सबसे पहले कारक होता है शिक्षा का, एजुकेशन। तो अगर कभी भी शिक्षा देखनी है तो आप जो है पुत्र कारक की स्थिति को देखिए। तो यहाँ पे एजुकेशन, शिक्षा, बुद्धि का स्तर कैसा है व्यक्ति का, कि ये जल्दी सीखने वाली क्षमता है या थोड़ा बुद्धि धीमे धीमे काम करती है, ऐसा कितनी जो है याददाश्त कितनी अच्छी है। तो बुद्धि, मेधा, शिक्षा, शिक्षा में कैसा प्रदर्शन, ये इससे देखते हैं। और कौन से विषय में शिक्षा, कैसी शिक्षा, ये पुत्र कारक से पता चलता है। इसके बाद आते हैं बच्चे। तो पुत्र कारक का अर्थ यहाँ से पुत्र नहीं है, यहाँ है संतान। तो संतान कोई भी, लड़का लड़की कोई भी, तो संतान। इसके बाद गुरु, शिक्षक जो आपको मिलते हैं, और या फिर कोई भी जो लोग आपके मेंटर्स होते हैं, चाहे वर्क प्लेस पे क्यों ना हो, वो भी पुत्र कारक से देख सकते हैं। इसके बाद जो क्रिएटिविटी है, आर्ट्स है, ब्यूटी है, जो भी कला से संबंधित चीज़ें हैं, रचना किसी चीज़ की होती है, एक उसमें जो है सृजन का पक्ष शामिल है, तो क्रिएटिविटी, आर्ट, ब्यूटी, सौंदर्यता। और दूसरा आता है प्रेम संबंध, रोमांटिक रिलेशनशिप्स, लव रिलेशनशिप्स भी इससे देखे जाते हैं पुत्र कारक से। तो ये इसका कारक बनता है। इसके बाद पुत्र कारक जो है धन संपत्ति देने के लिए भी खास तौर से शुभ माना गया, अगर अच्छे योग बना दे, क्योंकि लाभ के लिए अच्छा मानते हैं इसको, किसी भी तरीके का लाभ हो। इसके बाद <coughs> आता है ज्ञातिकारक। ज्ञातिकारक एक अशुभ ग्रह माना गया है। ये छठे भाव और बारहवें भाव के कई परिणामों को दिखाता है, जो कुंडली में हम पराशरी के मुताबिक देखेंगे। तो उसमें ज्ञातिकारक जो है रोग, ऋण, शत्रु, बाधाएं, कोर्ट कचहरी, मुकदमेबाजी, तलाक, कानूनी कोई भी लफड़े जो हों, हानि किसी प्रकार की, पैसे की हानि, स्वास्थ्य की हानि, घर परिवार की हानि, किसी भी तरीके का हानि देख सकते हैं। अस्थिरता, इनस्टेबिलिटी किसी भी प्रकार की, कष्ट है, पीड़ा है, दुख है, संताप है, ये सब ज्ञातिकारक से देखा जाता है। जानवर हैं, पालतू जानवर हैं या कोई भी ऐसे जानवर हैं, जंगली कोई भी, तो भी इसे देखते हैं। इसके अलावा इसमें कारक होता है समाज सेवा का, समाज सेवा का, चिकित्सा का, हाँ, क्योंकि छठा भाव जो होता है वो कारक माना गया इन चीज़ों का, तो ज्ञाति कारक भी यही दिखाता है। तो जैसे कोई लोग डॉक्टर्स होते हैं तो अब हर बार इसको ख़राब नहीं कहना है। तो अब जैसे कोई लोग डॉक्टर्स हैं, मेडिकल फील्ड में काम कर रहे हैं, फिटनेस में है, ऐसी कई जगह पे हैं, तो उसमें कहीं ना कहीं देखिए ज्ञाति कारक की भूमिका उनके काम धंधे करियर में आएगी। तो बिना ज्ञाति कारक के आप जो है चिकित्सा के क्षेत्र में, जीव विज्ञान के क्षेत्र में, जहाँ किसी को कोई जो है रक्षा करनी हो, बचाना हो, डिफेंस के क्षेत्र में नहीं जा सकते। तो इसमें जो बात आती है कि समाज सेवा को भी दिखाता है, चिकित्सा को दिखाता है, पर जो अशुभ पक्ष है वो भी ज्ञाति कारक में पूरा होता है। तो इसको बहुत कायदे से हमें देखना चाहिए जब भी हम दशा देखते हैं। तो दशा इसमें जैमिनी चर दशाएं होती है, ग्रहों की दशाएं नहीं होती, राशियों की दशाएं होती हैं। और उसके ऊपर मैंने जैसे आपको कहा वीडियोज़ आप देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में सब मिलेंगे। आखिरी आता है darakaraka. Darakaraka जो है ये सबसे कम डिग्री वाला ग्रह है। ये कार ये दिखाता है विवाह को। तो विवाह, वैवाहिक जीवन, जीवन साथी, पति पत्नी जो भी है वो कैसा है, उसके साथ रिश्ते कैसे हैं, शादी कैसी रहेगी, शुभ होगी अशुभ होगी, सुखद होगी दुखद होगी, चलेगी नहीं चलेगी। तो ये जो परिस्थिति है ये दर कारक देखते हैं, दर कारक से देखते हैं। और इसको उपपद लग्न में देखना चाहिए। जब आप विवाह की बात करते हैं तो उपपद लग्न एक कॉन्सेप्ट है और उसको जो है मैंने वीडियो उसके ऊपर बनाया है, आप उसको देख सकते हैं। तो उसमें इसको अप्लाई करके कैसे देखते हैं वो उसमें सिखाया गया है। पर दर कारक जो होता है, दर कारक वो कारक होता है पत्नी का, पति का, शादी ब्याह का। और इसकी स्थिति हमें ये बताती है कि भाई आपका पारिवारिक वैवाहिक जीवन कैसा होगा। इसके बाद ये व्यापार को भी दिखाता है। अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में बिजनेस के योग आते हैं तो darakaraka की भूमिका बिजनेस पार्टनरशिप्स में भी हो जाती है कि पार्टनर अगर है तो कैसा, काम धंधे में व्यापार अगर कर रहे हो तो व्यापार चलेगा नहीं चलेगा, उसके ऊपर भी स्थिति इसकी बहुत मायने रखती है। और दर कारक भी नकारात्मक तरीके से फंक्शन कर सकता है क्योंकि इसके सातवें भाव के मूल गुण होते हैं, तो ये मारक भी बनता है। तो मारक का स्तर होता है कि किसी भी जीवन के कोई भी क्षेत्र में वो हानि पहुंचाने की क्षमता धरेगा। अगर कोई खराब योग हैं, खराब दशाएं हैं, तो वो मारक की भूमिका भी निभा सकता है कि मान लो भाई अब शादी ब्याह तो हो चुका और अब कोई ऐसा जीवन का एक उम्र पे दशा चल रही है जिसमें कोई अन्य रिजल्ट हो, तो वो डिपेंड करता है कि अगर वो शुभ स्थिति में नहीं है तो मारकेश की तरह भी काम करता है। तो मारक वो किसी भी तरीके से भाई स्वास्थ्य को, आयु को ख़त्म कर दे, मृत्यु दे दे, या कर्जे वर्जे पकड़ा दे, कोई भारी नुकसान खड़ा कर दे, परिवार को कोई हानि पहुंचा दे, कुछ भी पॉसिबल है, डिपेंड करेगा कुंडली के ऊपर। मारक मतलब निगेटिव, तो अगर वो निगेटिव है तो वो किस एरिया में निगेटिव है वो ग्रह और दशा बताएंगे। पर दर कारक और ज्ञाति कारक ये दो ऐसे ग्रह होते हैं जो निगेटिव होते हैं, जिनके पास पूरा सामर्थ्य होता है नुकसान पैदा करने का, अगर वो खराब होके बैठ रहे हैं तो। तो यहाँ पे यही जो है ग्रहों को जो है चर कारक के साथ क्या होते हैं ये हमने जाना, और कैसे इनको जो है देखा जाना चाहिए उसके ऊपर मैंने अन्य वीडियोस बनाए हैं, आप उसको ज़रूर देखिए, आपसे आग्रह है। और आगे भी हम अन्य कारकों के ऊपर चर्चा करेंगे, जैसे आमत्य कारक करियर के लिए बहुत महत्वपूर्ण है तो इसको कैसे देखते हैं, बाकी भी चर्चाएं आगे होंगी, अन्य अन्य चर कारक को स्पेसिफिकली लेकर के भी हम कुंडली के माध्यम से समझेंगे। पर आज आपको सिर्फ यही जो है हम इस वीडियो में जानकारी देना चाह रहे थे कि जैमिनी कारक ग्रह जो है उनके ऊपर ज़्यादातर लोगों को गहरी जानकारी नहीं है और वो कई अन्य चीज़ें भी दिखाते हैं और ये ये कई मामलों में पराशरी ज्योतिष से सरल भी है सीखने में, प्रिडिक्शन में। और बस ये पता यदि हो कि कोई ग्रह कैसे क्या-क्या संबोधित करता है तो हम इसको जान जाएंगे, मतलब कैसे इसको देखा जाना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही। यदि आप मेरे इस चैनल पर नए हैं, नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन पर सब्सक्राइब कीजिए। ज़्यादा जानकारी फेसबुक पोस्ट और रील्स के लिए आप मेरे इंस्टाग्राम Facebook page से जुड़ सकते हैं। इन सबके लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। अन्यथा हम आपसे अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए आज्ञा दें। नमस्कार, धन्यवाद।